हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं आप सभी की फूडी होस्ट अमित और आज के इस वीडियो में हम white sauce pasta बनाना सीखेंगे। इसे हम दो तरीके से सीखेंगे, एक नॉर्मल white sauce pasta और एक उसके बाद जब हम बेक करते हैं इसे। दोनों ही मेथड मैं इस वीडियो में बताऊंगी और रेस्टोरेंट वाले क्या सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालते हैं इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसी वीडियो में आपको दिखेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको पानी उबाल लेना है pasta को बॉईल करने के लिए। तो pasta को ठंडे पानी में कभी भी ना डालें, जब तक पानी में उबाल ना आए तब तक नहीं डालना है। तो यहाँ पे मैंने करीबन डेढ़ लीटर के जितना pasta लिया, सॉरी डेढ़ लीटर के जितना पानी लिया है ढाई सौ ग्राम pasta के लिए। उसमें मैंने नमक डाल दिया था आधा छोटा चम्मच के जितना और एक चम्मच के जितना नॉर्मल रिफाइंड ऑयल। कोई फ्लेवर वाला ऑयल ना डाले, जैसे मूंगफली का तेल हो गया, सरसों का तेल हो गया, वो सब ना डाले। सोयाबीन तेल, सनफ्लावर ऑयल, ऑलिव ऑयल, आप इस तरीके की चीज़ें डाल सकते हैं। दोस्तों pasta को सात से आठ मिनट से ज़्यादा ना पकाएं, चाहे तो घड़ी का टाइमर सेट कर लें, उससे ज़्यादा कुक नहीं करना है। पकने के बाद उनमें एक बाउंस बना होना चाहिए। अब यहाँ पे सब्जियों में मैंने प्याज ली है, हरी शिमला मिर्च ली है, पीली शिमला मिर्च ली है, लाल शिमला मिर्च ली है, स्वीट कॉर्न्स लिए हैं एक चौथाई कप के जितना और एक गाजर ली है और साथ ही साथ दो चम्मच के जितना, टू टेबल स्पून के जितना कटा हुआ यहाँ पे लहसुन है। तो ये सारी चीज़ों को ही चॉप कर लेना है आपको धोने के बाद। अगर आपके पास, जैसे मैंने तीन तरीके की शिमला मिर्च ली, अगर आपके पास वो नहीं है, सिंपल आप एक कलर के साथ भी बना सकते हो। सात मिनट के बाद यहाँ पे मैंने pasta को छान लिया। pasta का जो पानी है उसका थोड़ा सा पानी मैं बचा के रखूँगी, मैं दिखाऊँगी क्यों, ये सॉस गाढ़ा करने में काम आएगा। अब सब्जियाँ सौटे करने की तैयारी कर लेते हैं। सबसे पहले डालेंगे प्याज और गाजर। दोस्तों pasta छानने के बाद ना मैंने तुरंत ही ठंडे पानी से उसे धो भी दिया था ताकि जो कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए, क्योंकि अगर pasta गर्म भी बना रहेगा रखने पे वो थोड़ा-थोड़ा पकता ही रहेगा अपनी गर्मी से, तो उसे छानने के बाद धो ज़रूर दें ताकि वो थोड़ा ठंडा हो जाए और उसका जो पकने वाला प्रोसेस है वो रुक जाए और उसमें वैसी ही फर्मनेस बनी रहे। अब यहाँ पे हम डाल देंगे ये जो मैंने शिमला मिर्च ती-, तीनों कलर की चॉप करके रखी है वो। सब्जियाँ आप इसमें अपने मनपसंद की कोई से भी यूज़ कर सकते हो। इसके इस white sauce pasta के साथ ब्रोकली अच्छा जाता है, मशरूम्स अच्छे जाते हैं। अगर आपके पास ऑलिव्स हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं थे तो मैंने नहीं यूज़ किए। आप बेबी कॉर्न्स भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास स्वीट कॉर्न के साथ साथ बेबी कॉर्न है या फिर सिंपल वही है, तो एंडलेस चॉइस है, आप जुकीनी भी डाल सकते हैं। मेरे पास जो सब्जियां थी मैंने वही यूज़ करके आपको दिखाया है। अगर आपके पास एग्जॉटिक वेजिटेबल्स नहीं हैं, सिंपल जैसे घर की प्याज, गाजर और शिमला मिर्ची है, तो आप इसके साथ भी बना सकते हैं। ऐसे कोई फिक्स रूल नहीं है कि जब तक घर पे एग्जॉटिक वेजिटेबल्स नहीं होंगी कोई इटालियन या फिर चाइनीज़ डिश हम घर पे बना नहीं सकते। हमेशा हमारा अपना वर्जन होता है। अब यहाँ पे मैंने एक पैन में एक चम्मच के जितना बटर डाल दिया और इसमें एकदम ज़रा सा तेल डालेंगे, ये बटर को जलने से बचाएगा। अब इसमें हम डालेंगे अपना ये जो कटा हुआ लहसुन है। लहसुन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी का मेन फ्लेवर आता है।
लहसुन को ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है। आंच को इस पॉइंट पे दोस्तों बिल्कुल धीमा रखें क्योंकि बहुत ही क्रूशियल है। अभी इसी बटर में हमने डाल दिया है तीन चम्मच के जितना मैदा। मैदे को ब्राउन नहीं करना है, जस्ट हल्का सा रोस्ट करना है ताकि कच्चापन दूर हो जाए। इसी से हमारी white sauce बनेगी। अब जैसे आ, मैंने गार्लिक मैदे के साथ डाला है, कुछ लोग सब्जियां सौटे करते समय उसी टाइम पे डाल देते हैं, तो आपकी चॉइस है। दूध को एक बारी में पूरा नहीं डालेंगे, मैं थोड़ा भी डाल रही हूँ, थोड़ा बाद के लिए बचा रही हूँ सॉस को एडजस्ट करने के लिए। टोटल आधा लीटर के जितना दूध यूज़ हुआ था अगर आप 250 ग्राम pasta कुक कर रहे हो तो इसमें करीबन दो लोगों भर का बन जाएगा आराम से। अब दूध डालते ही आप इस तरीके से हैंड विस्क भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि लम्प्स ना बने, और ये काम आपको फटाफट करना है। अगर आप जैसे इधर उधर चले गए ना, ये पैन छोड़ के तुरंत ही गुठलियाँ बन जाएंगी, फिर आप उसको बाद में फिक्स फिक्स करना चाहोगे तो भी नहीं होगा ठीक से। अब इस पॉइंट पे मैं डाल रही हूँ, ये देखिए एक चौथाई कप के जितना ये मोज़रेला cheese है दोस्तों। अगर आपके पास और कोई चीज़ है जैसे प्रोसेस cheese हो गया, चेडार हो गया, ग्वाडा हो गया, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। पार्मेजान है तो वेल एंड गुड, क्योंकि pasta में पार्मेजान बहुत अच्छा लगता है, बट जैसे हर जगह ईजिली अवेलेबल नहीं होता, तो जो भी चीज़ है अमूल का जो प्रोसेस cheese आता है वो भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने टू टीस्पून के जितना, मुझे मिक्स्ड हर्ब डालना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इसी का मेन फ्लेवर होता है, तो मैंने दो चम्मच के जितना डाला है, एक पहले डाला था, एक अभी डाल दिया। अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें सारे ड्राई हर्ब्स होते हैं, जैसे ऑरिगेनो हो गया, बेसिल हो गया, इसमें ड्राई गार्लिक भी होता है, तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है उसका। चिली फ्लेक्स अपने स्वाद के अनुसार डाल दें आप। मैंने करीबन एक चम्मच के जितना डाला था। ये बहुत तीखे नहीं होते, क्रंच देते हैं और हल्का सा स्पाइसी बनाते हैं आपके पास, मतलब आपके पास्ते को। अब इसमें हम सौटे किए हुए वेजिटेबल्स डाल देंगे। आप देख सकते हैं वेजिटेबल्स में बिल्कुल क्रंच बना हुआ है, हमने ओवर कुक नहीं किया है। ये ऐड कर देंगे। मैं इस अब इस पॉइंट पे विस्क हटा दे रही हूँ, एक स्पैचुला यूज़ कर रही हूँ ताकि मिलाने में आसानी हो। ये देखिए सॉस अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। तो हमारी ये white sauce ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपना pasta. दोस्तों मैंने जितनी क्वांटिटी बनाई थी, एक्चुअली इससे बड़ा बर्तन नहीं है मेरे पास, तो बर्तन थोड़ा छोटा पड़ा था। आप जब बनाइएगा, मुझे दिक्कत हुई है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, आप जब भी बनाइएगा ना कोशिश करिएगा कि थोड़ा बड़ा बर्तन लेके बनाएं, क्योंकि फिर मिक्स करने में आसानी होती है। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी पॉइंट पे हम डाल देंगे अपना pasta का जो बचाया हुआ पानी था ना, जब हमने pasta उबाला था उस पानी को मैंने थोड़ा बचा लिया था, वो जो सॉस है उसको कोट करने में मदद करता है। और ये है सीक्रेट रेस्टोरेंट्स का, वो लोग pasta में थोड़ा सा जायफल घिस के डालते हैं, कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डालें, इससे इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है।
थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद को एडजस्ट करते हुए, क्योंकि cheese में भी नमक होता है और जो हमने मिक्स्ड हर्ब डाले उसमें भी नमक होता है, तो थोड़ा टेस्ट करने के बाद ही डालें। तो ये सिंपल हमारा white sauce pasta रेडी है। अब मैं आपको इसको बेक करने का भी तरीका बता रही हूँ। अगर आप इसे baked pasta बनाना चाह रहे हो तो उसके लिए आपको क्या करना है, बस थोड़ी सी अरेंजमेंट करनी है। मेरे पास दोस्तों फ्रेश बेजल थे, इनका बहुत अच्छा टेस्ट होता है। हालांकि जो हमने मिक्स्ड हर्ब डाला ड्राई वर्जन में उसमें बेजल था, बट मेरे पास फ्रेश था तो मैंने थोड़ा सा फ्रेश भी डाल दिया। इससे बहुत अच्छी फ्रेशनेस आती है, बहुत अच्छा टेस्ट होता है इसका। तो ये मैंने हाथ से तोड़ के डाला है, चॉप करके ना डालें, हाथ से तोड़ के ही डालें, उसी से अच्छा फ्लेवर आता है। तो हमारी ये white sauce pasta बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बिल्कुल रेडी। इनफैक्ट उससे अच्छा टेस्ट था, मैं आपको सच बता रही हूँ। आप एक बार ट्राई करोगे ना तो आपको मेरी बात समझ में आएगी। मार्केट में जो मिलता है उसमें इतनी सारी चीज़ें नहीं होता, आ, इतनी सारी चीज़ें नहीं होती, इतना हाइजीनिकली नहीं बनता। अब यहाँ पे हमने एक मतलब आप ट्रे बोल सकते हो या फिर बेकिंग का कोई भी बर्तन ले सकते हो। अगर आपके पास नॉर्मल स्टील का टिफ़िन है आप उसमें भी बेक कर सकते हो। कढ़ाई में कैसे बेक करना है मैं बता दे रही हूँ। इस तरीके से एक लेयर बिछानी है pasta की और थोड़ा सा मोज़रेला cheese या प्रोसेस cheese, आपके पास जो सा भी cheese है वो डालें। और जैसे हम बिरयानी बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही कि मसाला डाला, चावल डाला, फिर मसाला डाला, चावल डाला, बिल्कुल वैसे ही करना है आपको। तो पहले pasta डाला, cheese डाला, फिर थोड़ा pasta डालेंगे, फिर ऊपर से cheese डालेंगे। दोस्तों अगर आपको मेरे से कोई और इटालियन रेसिपी सीखनी है तो आप उस डिश का नाम कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो। मैं उन पे भी आगे फ्यूचर में वीडियो शूट करने की कोशिश करूँगी और आप सभी के साथ वो रेसिपी शेयर करने की कोशिश करूँगी। बट आपको मुझे बताना पड़ेगा कि आप मेरे से कौन से डिश सीखना चाहते हो। ये देखिए हमने एक और लेयर डाल दिया pasta का। थोड़ा सा cheese ऊपर से और डालेंगे। अगर आप कढ़ाई में बेक करना चाहते हैं, जैसे मैं अपने नॉर्मल केक बिस्किट वाली रेसिपीज़ बताती हूँ कि पहले बर्तन को प्री हीट करिए, एक स्टील का स्टैंड रखिए, उसके ऊपर आप ये रख के इसको ढक के तब तक पका सकते हैं एकदम धीमी आंच पे, जब तक कि ये जो ऊपर वाला cheese होगा अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। बस आपको मेल्ट करना है और ज़्यादा पकाना नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हमारा पूरा का पूरा जो डिश है पका हुआ है। मैं अवन में आपको करके दिखा रही हूँ। गैस और अवन में बस इतना फ़र्क होगा कि जो अवन है उस पर एक हल्का सा क्रस्ट आता है ऊपर। अगर आप गैस में करते हो तो सिर्फ cheese मेल्ट होगी। तो हमारे दोनों तरीके के pasta बिल्कुल रेडी हैं। pasta तो खैर सेम ही है, एक बेक्ड वर्जन है, एक नॉर्मल प्लेन वर्जन है जो हमने गैस पे बनाया है। ये देखिए इसमें एक हल्का सा क्रस्ट आया है हमारे प्रोसेस cheese में और बाकी मोज़रेला cheese मेल्ट हो गया है। मैंने गेस्ट के लिए बनाया था तो मैंने आपको मोज़रेला cheese वाला नहीं दिखाया क्योंकि गेस्ट के लिए था तो मैं उसको नहीं बिगाड़ना चाह रही थी। बाकी ये white sauce pasta है। आप अगर बेक्ड वाला जैसे निकालोगे ना तो उसमें से प्रॉपर स्ट्रिंग्स निकलेंगे मोज़रेला cheese के।
तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी हो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Subscribe बटन के बगल में जो bell icon होगा उसे भी याद से दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियोज़ अपलोड करूँ उनके नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो जाएँ। मैं मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and keep cooking.